Welcome dear student, मैं हूं भरत कुमार और आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel me and my YouTube classes. और जैसा कि आपको पता है, इस वीडियो में हम अपने 12th political science का जो चैप्टर चल रहा है, सेकंड पार्ट है, वो पढ़ेंगे। यानी जो अपना रह गया था पीछे वाला जो पार्ट है, वो जो लेसन है वो पढ़ेंगे। तो इसमें नियोजन व विकास नीति, जो विकास नीति आयोग है, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो नियोजन के बारे में जो फर्स्ट पार्ट था वो तो हो गया है। अब आज हम पढ़ेंगे कि नीति आयोग क्या है, नीति आयोग क्या है और किस तरह से काम करता है, क्योंकि यह योजना आयोग के जगह नीति आयोग बना है। तो आप यहाँ पे ध्यान देंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपके यहाँ पे 12th की ही बुक का यहाँ पे पेज है, तो आप बिना मतलब झिझक के सीधा देख सकते हैं। आप स्क्रीन पे दिख रहा है आपको नीति आयोग, जिसको आपको याद रखना है। और छोटे प्रश्न आने की संभावना ज़्यादा है आपकी बार, तो आपको नीति आयोग का फुल फॉर्म याद रखना है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में याद रखना है। हो सकता है यही एग्जाम में आ जाए, तो इसलिए आपको ये याद रखना है। तो इंग्लिश में देख लीजिए जो इसका फुल फॉर्म है, national institution for transforming India, और इसका हिंदी में जो नाम है राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था, ठीक है ना। और यह उन्नीस सौ पचास में जब योजना आयोग बना था, उसके स्थान पे 2015 में उसी जगह, यानी उसका जो काम था, अब ये योजना आयोग की जगह नीति आयोग करेगी, ठीक है ना। इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो आगे देखिए, नीति आयोग केंद्र सरकार द्वारा एक द्वारा जनवरी 2015 को गठित किया गया है और यह पूर्ववर्ती, जैसे मैंने पहले ही बताया है, यह इससे पूर्व योजना आयोग का गठित किया गया था, उसके स्थान पर, यानी जो योजना आयोग था उसकी जगह अब कौन लेगा, नीति आयोग लेगा, ठीक है ना। तो इस तरह से नीति आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करेगा। वेरी इंपॉर्टेंट। और यह हाईलाइट दिया हुआ, आप हाईलाइट को जरूर देखें, लिखा हुआ यहाँ पे नीति आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में काम करेगा और उसे निर्देशात्मक व नीतिगत गतिशील या गतिशीलता प्रदान करेगा। तो ये तो हो गया थोड़ा सा इसके बारे में। आगे इसके बारे में देखिए कि जिस तरह से हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, जैसे नीति आयोग के गठन होने के आधार क्या है, क्यों नीति आयोग को बनाना पड़ा, क्योंकि योजना आयोग था ऑलरेडी, योजना आयोग है जो काम कर रहा था, फिर भी नीति आयोग को बनाना क्यों पड़ा, नीति आयोग क्यों महत्वपूर्ण है, तो इसका आधार क्या है वो यहाँ पे आप देखेंगे। तो देखिए, विकास में राज्यों की भूमिका को सक्रिय बनाना, जो डेवलपमेंट हो रहा है उसमें राज्यों की भूमिका भी महत्वपूर्ण है, उसको ज़्यादा महत्व दिया जाना चाहिए। इस वजह से राष्ट्रीय विकास में राज्य सहकारी संवाद के समान सदस्यों के रूप में योगदान देना है, राज्यों की महत्वपूर्ण भूमिका को इसमें प्रदर्शित करना, पहला तो मकसद ये हो गया।
दूसरा, देश में विद्यमान बौद्धिक संपदा का समुचित दोहन, यानी जो जिस तरह की बौद्धिक संपदा अपने भारत में है उसका समुचित सही तरीके से पूरा यूज किया जा सके, पूरा इसका दोहन किया जा सके। और जिस तरह से आपने देखा जैसे कि बहुत बड़े बड़े जो लेवल, जैसे आ, अपने देख लीजिए माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, ऐसे बहुत सारे, मतलब अपने विश्व की बात करें तो बहुत सारे बड़े जो संस्थान हैं वहाँ के जो प्रमुख हैं वो भारत के लोग ही हैं। मतलब जैसे गूगल का है सुंदर पी सुंदर पी पीछे ही है, माइक्रोसॉफ्ट के सुंदर सत्येला है, तो मतलब सत्यन मंडेला जो भी है, तो इस तरह से जो बड़े बड़े महत्वपूर्ण विश्व में जो पद है वहाँ पर भारत विद्वान यानी भारत का जो बौद्धिक स्तर है वो काफ़ी ऊंचा है और वो यहाँ पे अवसर नहीं मिलने की वजह से बाहर पलायन करते हैं। तो थिंक टैंक क्या करेगी या नीति आयोग क्या करेगी, वो बौद्धिक स्तर भारत में जो व्यक्ति जितने बौद्धिक स्तर यानी कह सकते हैं योग्य व्यक्ति है उनको यहीं पे एक सुनहरा अवसर दिया जाए उनके विकास के लिए। तो यहाँ पे देखो सेकंड पॉइंट आपको ध्यान रखना है, देश में विद्यमान बौद्धिक संपदा का समुचित दोहन कर उसके पलायन को रोकना और सुशासन में उसकी भागीदारी, और वही जो बाहर जाके विदेश में आ, नाम कमा रहे उसको यहीं पे अवसर देना उन भारतीयों को, और वे राष्ट्र और अपने राज्य के लिए भी भागीदारी दे, देश के विकास में सहयोग करे। इसलिए बौद्धिक संपदा का समुचित दोहन करना ये है जो योजना आयोग से यहाँ पे अलग है, इसलिए इसको प्रमुखता दी गई। तीसरा पॉइंट आप ध्यान रखेंगे, तीसरा पॉइंट है विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु, विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु केंद्र राज्यों का साझा मंच तैयार करना जरूरी है। यानी जैसे कि विकास की लेवल पे चलना है, एक विकास का मार्ग बनाना है, तो सिर्फ केंद्र ही भूमिका नहीं निभाएगा, राज्यों का भी योगदान होना चाहिए। तो केंद्र राज्य दोनों एक मंच पर, साझा मंच पर तैयार होंगे और विकास के लक्ष्य की ओर बढ़ेंगे। तो ये एक तरह से दोनों को मंच प्रदान करता है। राज्य और केंद्र दोनों एक ही जगह पे विकास को लेकर चर्चा कर सकते हैं। राज्यों की आवश्यकताओं को विभिन्न मंत्रालयों के माध्यम से संप्रेषण और अभाव दूर कर प्रतिक्रिया का एक ऐसा माहौल तैयार करना जिसमें विकास है वो आगे और बढ़ सके त्वरित रूप में। तो ये एक आपको समझना है कि क्यों नीति आयोग की जरूरत पड़ी। तो ये आपको जो हाईलाइट पॉइंट यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहे हैं वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मैंने समझा दिया, अब आगे देखते हैं। ये तो हमने समझा इसका आधार। अब नीति आयोग का उद्देश्य क्या है, what is the aim of NITI Aayog. तो आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे क्योंकि नीति आयोग के जो उद्देश्य है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखना है। और मैंने पूरा का पूरा पैराग्राफ ही अंडरलाइन कर दिया है क्योंकि ये उद्देश्य कुछ कुछ एक पूछे जा सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय उद्देश्य को दृष्टिगोचर रखते हुए राज्य की सक्रिय भागीदारिता के साथ, यानी राष्ट्रहित और राष्ट्र के विकास को देखते हुए क्या करना है कि जो राज्य हैं उनको भी उस विकास में सक्रिय भागीदारी देना है, ताकि जो रणनीति हो वो दोनों मिलकर करें और इस तरह से विकास है वो सही से हो। यानी दो के दोनों मिलकर, राज्य और केंद्र दोनों मिलकर जब काम करेंगे तो साझे रूप में विकास भी सही तरह से होगा। और नीति आयोग ध्यान रखना, नीति आयोग का विजन प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों को राष्ट्रीय एजेंडे का प्रारूप तैयार कर सौंपना। नीति आयोग जो काम करेगी, जो विकास का एजेंडा बनाएगी, ठीक है ना, उस एजेंडे को क्या करेंगे, प्रधानमंत्री और राज्यों के मुख्यमंत्रियों के सामने प्रस्तुत किया जाएगा। इस तरह से ये पहला जो उद्देश्य होगा वो इस तरह से काम करेगा। दूसरा यहाँ पे ध्यान रखना है, दूसरा क्या इंपॉर्टेंट है, राज्यों के साथ सतत आधार पर संरचनात्मक सहयोग की पहल। हर तरह से राज्य का सपोर्ट किया जाएगा। यहाँ पे जिस तरह जिस स्ट्रक्चर पर जिस लेवल पर राज्य योजना आयोग नहीं कर सका तो उससे आगे जाकर नीति आयोग करेगा, इस कार्य को बढ़ाएगा। प्रशासनिक तंत्र के माध्यम से, जो प्रशासनिक तंत्र है, सरकार जिस तरह से प्रशासन कर रही है उसके माध्यम से सहकारी संघवाद को बढ़ावा देना, ये दूसरा इसका उद्देश्य होगा, आपको ध्यान रखना है। तीसरा, और ये एक तरह से इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना, तीसरा उद्देश्य नीति आयोग का, तो देखिए ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजना निर्माण के लिए, जो अपने छोटा जो कह सकते हैं स्वशासन का जो छोटा लेवल होता है, ग्राम स्तर होता है, तो ग्राम स्तर पर विश्वसनीय योजना निर्माण के लिए ढांचागत विकास की पहल है वो नीति आयोग के द्वारा होगी, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो चौथा जो पॉइंट है, इसका उद्देश्य है, नीति आयोग ये सुनिश्चित करेगा कि, नीति आयोग ये सुनिश्चित करेगा कि जो क्षेत्र विशेष रूप से उसे सौंपे गए हैं, यानी जो क्षेत्र नीति आयोग के अंतर्गत आ रहे हैं, जिसको नीति आयोग के नीति आयोग उसके ऊपर कोई कार्य करेगा या कोई विकास के लिए नियम बनाएगा, तो उसकी आर्थिक कार्यान्विति और नीति में राष्ट्रीय सुरक्षा के हितों को भी देखा जाएगा, यानी राष्ट्र हित और आर्थिक क्षेत्र को देखते हुए नीति आयोग है वो कार्य करेगा। तो इस तरह से जो मैंने आपको बताया है ये इसके उद्देश्य हैं, जिसको हम यहाँ पे आगे जो पढ़ रहे कुछ इंपॉर्टेंट और हैं, तो देखना है समाज के उन वर्गों पर विशेष ध्यान देना, समाज के वे पिछड़े वर्ग जो अब तक हाईलाइट नहीं हुए हैं, जिनको कोई सहायता नहीं मिली है, तो समाज के उन वर्गों पर विशेष ध्यान देना जिन पर आर्थिक प्रगति से उचित प्रकार से लाभान्वित नहीं हो पाने की संभावना बनी रहती है, तो नीति आयोग उन पर फोकस करेगा। लगभग वे क्षेत्र व विशेष समुदाय जहां जो राज्य के लाभ से, राज्य की योजनाओं से लाभान्वित नहीं हुए, तो नीति आयोग उसके लिए विशेष व्यवस्था करेगा। नेक्स्ट आपको जो हाईलाइट पॉइंट है सेवन नंबर, वो ध्यान रखना है, देश के बुद्धिजीवियों व संस्थाओं को राष्ट्रीय विकास की भागीदारी में सक्रिय बनाना। जो बुद्धिजीवी जो पढ़े मतलब इंटेलिजेंट है, जिसको जो देश में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं विकास को और तकनीक को लेकर, उनको और जो संस्था है जो मिलकर काम करती है तो उनको एक सक्रिय भागीदारिता के तौर पे देश से जोड़ना ताकि वो देश में विकास और उन्नति कर सके, ठीक है ना। जैसे कि इस तरह से भारत हर क्षेत्र में आगे हैं, तो बौद्धिक संपदा भारत के जो बौद्धिक स्तर वो बाहर पलायन नहीं करें, बाहर जाके के दूसरे देशों में सेटल नहीं हो जाए, तो भारत का जो बौद्धिक कौशल जो योग्य है, योग्यवान जो पुरुष है, उनको यहीं पे अवसर देना अपनी योग्यता निकालने का और देश के विकास में उनका सहयोग करने के लिए नीति आयोग काम करेगा।
इसके परामर्श व योजनाओं को राष्ट्र निर्माण में प्रयुक्त किया जाएगा। और जो नीति आयोग के जो परामर्श होंगे और जो बुद्धिजीवी हैं उनके द्वारा जो परामर्श दिए जाएंगे उनको राष्ट्र हित के रूप में जोड़ के विकास की ओर ले जाना है। एंड नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है विकास के एजेंडे में जो विकास का जो एक एजेंडा होगा कि हमें किस तरह से विकास करना है, तो उसमें तेज़ी लाने के लिए, स्पीडली काम करने के लिए के उद्देश्य से अंतर क्षेत्रीय व अंतर विजातीय मुद्दों के समाधान के लिए साझा मंच तैयार करना। एक ऐसा मंच जो विकास के एजेंडों, विकास पे आगे, विकास के रास्ते पर चलना है तो उसके लिए स्पीड से काम करे तो उसके लिए एक मंच प्रदान करने का जो कार्य है अपने देश को, वो कौन करेगा? नीति आयोग करेगा। तो इसका उद्देश्य है। एंड टेंथ नंबर पॉइंट आप वो इसको जरूर देखें, क्योंकि कार्यक्रमों और नीतियों के क्रियान्वयन के लिए प्रौद्योगिकी उन्नयन व क्षमता विकास पर जोर दिया जाएगा। टेक्नोलॉजी पर विशेष ध्यान देना है और ऐसे कार्य नीतियाँ बनानी है जिससे क्या हो, देश की क्षमता और टेक्नोलॉजी है वो आगे बढ़ सके। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो आप ध्यान दें, राष्ट्रीय विकास कार्यक्रम और उन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अन्य आवश्यक गतिविधियां हैं वो संपादित करना, यानी पूर्ण रूप में नीति आयोग है वह समर्पित है देश के विकास और उन्नति के लिए और एक देश के लिए थिंक टैंक के रूप में काम करेगी। ये आपको विशेष ध्यान रखना है, नीति आयोग देश के लिए थिंक टैंक के रूप में काम करेगी और वह ऐसे विचार और पहलुओं को बढ़ावा देगी जो देश के लिए हितकर हैं और देश के विकास के लिए वे विचार योग्य है, तो उसको बढ़ावा देगी। अब आपको ये प्रश्न आ सकता है, मैं पहले ही बता देता हूँ कि भाई नीति आयोग का गठन कैसे होता है, नीति आयोग का गठन कैसे होता है, मतलब होता है या फिर कौन है जो उसका अध्यक्ष होता है, तो ये आपको विशेष ध्यान रखना है। नीति आयोग के संबंध में प्रश्न आने की संभावना है और जो मैंने आपको बताया है उसमें से प्रश्न जरूर आएगा, आप इसको अच्छे से समझ लें। तो पहले ही मैं बता रहा हूँ कि नीति आयोग का गठन कैसे होता है, तो इसमें ध्यान रखना है नीति आयोग का अध्यक्ष तो होता है प्रधानमंत्री। जो नीति आयोग बनता है उसमें वर्तमान में जो प्रधानमंत्री है वो उसका अध्यक्ष होता है। जैसे अभी वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में, ठीक है ना, 2021 के अंदर अपने प्रधानमंत्री पीएम मोदी हैं, ठीक है ना, नरेंद्र मोदी जी, तो वे नीति आयोग के अध्यक्ष हुए। इसके बाद इसके सदस्य, सदस्य गवर्निंग काउंसिल, यानी जो इसके गवर्निंग काउंसिल होती है उसमें सदस्य कौन-कौन होते हैं, तो ध्यान रखना है और ये दिमाग में बैठा लीजिए क्योंकि एक बार में आपको याद हो जाना चाहिए और ये प्रश्न में आ सकता है एग्जाम में। तो देखो गवर्निंग काउंसिल के सदस्य कौन से होंगे, तो ध्यान रखना सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, जितने भी भारत में राज्य हैं उन राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेश हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है ना, राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेश जहां विधानसभा है वहां के मुख्यमंत्री, जहां पे केंद्र शासित है और वहाँ पे मुख्यमंत्री नहीं है तो वहाँ के उपराज्यपाल है वो सदस्य होंगे। वापस दोहरा रहा हूँ, गवर्निंग काउंसिल के सदस्य कौन होंगे? सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के अगर मुख्यमंत्री तो वो, अगर नहीं है तो उसके उपराज्यपाल जो है वो नीति आयोग के गवर्निंग काउंसिल के सदस्य होंगे। ये आपको अच्छे से दिमाग में बैठ गया। आगे आपको ध्यान रखना है कि नीति आयोग की जो क्षेत्रीय परिषदें होगी, अलग अलग क्षेत्र के रूप में जो काम करती है, उस क्षेत्रीय परिषदों के अंतर्गत कौन सदस्य होते हैं, वो आपको ध्यान रखना है। तो मैं आपको बता दूँ, एक से अधिक राज्यों को प्रभावित करने वाली क्षेत्रीय मसलों पर विचार व निर्णय हेतु विशेष अवधि के लिए क्षेत्रीय परिषद का गठन किया जाता है। यानी कहीं किसी क्षेत्र में कोई राज्य, एक या दो राज्य में कोई समस्या उसके समाधान के लिए क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया जाएगा, तो वह किसी समय विशेष के लिए होगी और ये परिषदें प्रधानमंत्री के गाइडेंस में काम करेगी, जैसा प्रधानमंत्री चाहे उसी अकॉर्डिंग वहाँ पे ये क्षेत्रीय परिषदें काम करेगी। तो अब ये ध्यान रखना है कि इस क्षेत्रीय परिषद में संबंधित राज्यों के मुख्यमंत्री, यानी जिस राज्य के अंदर ये परिषद बैठी गई बैठाई गई है तो उस राज्य के मुख्यमंत्री और उस राज्य के केंद्र शासित मुख्यमंत्री या उपराज्यपाल उस बैठक में भाग लेंगे। समझ में आ गया? क्षेत्रीय परिषद का मतलब जैसे समझ लीजिए गुजरात, राजस्थान और इन दोनों के लिए क्षेत्र परिषद बैठाई गई है जो वहाँ पे समस्याओं के समाधान के लिए काम कर रही है थिंक टैंक के रूप में। तो वहाँ के जो क्षेत्रीय परिषद के सदस्य होंगे वो उसके मुख्यमंत्री राजस्थान या भारत, राजस्थान या गुजरात के जो मुख्यमंत्री है वो, और इसके अलावा नीति आयोग की बैठकों में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष है वो प्रतिनिधित्व करेंगे। तो ये ध्यान रखना है, बैठकों की अध्यक्षता है नीति आयोग के उपाध्यक्ष करेंगे या क्षेत्रीय परिषद की बैठक के आयोग या तो नीति आयोग उपाध्यक्ष करेंगे या कोई भी प्रधानमंत्री जिसको कहे कि भाई आप वहाँ पे इस मीटिंग की, इस परिषद की बैठक कीजिए, तो वो अध्यक्षता करेगा, तो प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकता है। अब नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है, प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत सदस्य जो अपने क्षेत्र में विशेष योग्यता और जानकारी रखते हैं उनको प्रधानमंत्री नीति आयोग में मनोनीत करा। जो कहने का मतलब इस नीति आयोग के संबंधित जो कुछ विशेष व्यक्ति हैं जिनको योग्यता है या जो नीति आयोग के लिए अच्छा काम कर सकते हैं तो प्रधानमंत्री उन्हें मनोनीत करेगा। अब कितने करेगा वो यहाँ पे डिक्लेयर नहीं है, बट ये ध्यान रखना है विशेष योग्यता वाले को नियुक्त किया जाएगा। अब, अब आपको ध्यान रखना है कि नीति आयोग में परमानेंट सदस्य कौन होते हैं। नीति आयोग में परमानेंट सदस्य जो उस समिति में बैठ के काम करते हैं, जैसे गवर्नमेंट ऑफिसर के जो है, जैसे होता है सरकारी कर्मचारी जो कंटिन्यू उनका काम होता है वो एक फिक्स होता है, तो ऐसे ही नीति आयोग में परमानेंट जब तक वो पद पे है तो वही काम करेंगे। तो ऐसे परमानेंट जो सदस्य है वो कौन कौन से होंगे, तो आपको बता दूं, उपाध्यक्ष परमानेंट सदस्य यानी पूर्वकालिक पदाधिकारी होंगे। एक तो उपाध्यक्ष होगा जिसको प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा, ये आपको ध्यान रखना है। उपाध्यक्ष होगा जिसको प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा। इसके अलावा दो पूर्वकालिक सदस्य होंगे जो उस नीति आयोग को चलाने का कार्य करेंगे। और इसके बाद कुछ आंशिक सदस्य होंगे। आंशिक का मतलब है कि उसका कोई परमानेंट फिक्स नहीं है कि वो बने रहे उस नीति आयोग में, उसके बदले और दूसरे आ सकते हैं। तो दो सदस्य तो होंगे आंशिक जो बौद्धिक संपदा समूह के आवश्यकता अनुसार हो, जिनको टैलेंट हो, जो देश की भावी योजना में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, तो वो दो व्यक्ति वो होंगे, ठीक है ना। और पदेन सदस्य, इस समिति के पदेन जो सदस्य हैं वो केंद्रीय मंत्री परिषद, जो केंद्रीय मंत्री परिषद होती है कैबिनेट, उन उनके उन कैबिनेट मंत्री परिषद से चार सदस्य है वो प्रधानमंत्री हैं नियुक्त करेगा। वापस बता रहा हूँ, इस समिति यानी नीति आयोग के पदेन सदस्य प्रधानमंत्री अपनी कैबिनेट मंत्रिपरिषद में से चार सदस्यों को नियुक्त करेगा। ये आपको समझ में आ गया, क्योंकि मैं इसलिए इस पे जोर दे रहा हूँ कि ये प्रश्न आने का चांसेज हैं, बड़ा नहीं तो छोटा आ सकता है, तो इसलिए आपको समझना है कि किस तरह से ये गठित होती है, क्या कौन से मतलब पद हैं या इसमें किस तरह के जो पद है वो नियुक्त होते हैं, व्यक्ति उसमें काम करते हैं। इसके अलावा मुख्य कार्यकारिणी परिषद होती है, तो मुख्य कार्यकारिणी परिषद में सचिव स्तर का अधिकारी होता है और लास्ट में होता है सचिवालय, इसका एक खुद का सचिवालय होता है जहाँ पे ये काम करती है, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको ये समझ में आ गया होगा कि नीति आयोग वो कैसे काम करती है और इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि नीति आयोग है वो सरकार के एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करती है। और आपको अब एक टास्क दे रहा हूँ, आप सभी को एक टास्क है और वो मुझे बताना है कि वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है। जो वीडियो देख रहे हैं वो तुरंत ही इसका रिप्लाई दें, जिसका पहले आंसर आएगा, जो, जो या जो पहले फर्स्ट फाइव इसका आंसर देंगे कि भारत के नीति आयोग नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, फर्स्ट फाइव जो रिप्लाई देंगे करेक्ट आंसर, उसको नेक्स्ट वीडियो में उसका नाम है वो अनाउंस करूंगा और बताऊंगा कि वो है जो इस फर्स्ट फाइव के ऑनर के तौर पे सम्मानित किए जाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से अपना जो ये लेसन है नीति आयोग से संबंधित विशेष तौर पे ये था, तो आपको समझना है और इससे कुछ कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। और नेक्स्ट ध्यान रखें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो तो कम से कम इसको ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अगला जो वीडियो है वह आपको जल्दी नोटिफिकेशन के रूप में मिले। तब तक आप अपना और सबका ध्यान रखिए। Thank you and have a nice day.